आज की कहानी है खोजे खजाना, चारों धागे की कहानी। एक छोटे से गांव में रहने वाला राजू, सीमा, ऋतिक और रिया नाम के चार दोस्त थे। उन्हें खोजने की बड़ी रुचि थी। एक दिन उन्होंने गांव के पुराने गड्ढे में एक पुरानी किताब की खोज की। उस किताब में एक पुरानी कहानी थी जो एक खजाने के बारे में थी। अब कहानी के अनुसार एक बार गांव के पास एक पुराने मंदिर का प्राचीन खजाना छुपा हुआ था, लेकिन उस खजाने की कुंजी चार अलग-अलग स्थानों पर छिपी थी और वो केवल उन चारों धागों के संयोगने से ही मिल सकती थी। राजू, सीमा, ऋतिक और रिया ने तुरंत इस कहानी को पढ़ा और तय किया कि वे खजाने की खोज में निकल पड़ेंगे। उन्होंने मंदिर के खजाने की तलाश में रणनीति बनाई और अपने सपनों की खोज में निकल पड़े। कहानी के अनुसार उसका पहला धागा वन में था, तो चारों दोस्त वन में इसकी खोज करने के लिए निकल पड़े। वहां पर उन्हें एक पुराना सा पेड़ मिला जिस पर विश्वास लिखा हुआ था। अब वहां खोजते हुए उन्होंने एक पुरानी पत्थरी में।